भाजपा से परास्त हुए हुए जब कांग्रेस थी तो कांग्रेस का कॉन्फिडेंस पूरी तरीके से लूज हो चुका था। राहुल गांधी जो है एक बार फिर एक्शन में आ गए, प्रियंका जी भी एक्शन में आ गई थी, लेकिन कांग्रेस पार्टी का महाराष्ट्र में भविष्य किस तरीके से रहेगा, क्योंकि अशोक चौहान जी जो है कांग्रेस को महाराष्ट्र में बचा पाएंगे, ऐसा लगता है आपको?
बिल्कुल। अशोक शंकर राव चौहान, मतलब ये समझ लीजिए कि दो तीन बार मंत्री रहे, उसके बाद अशोक जो हैं वो मुख्यमंत्री भी रहे, आदर्श कांड में उनको मुख्यमंत्री पद छोड़ना पड़ा।
हम्म जी, मुख्यमंत्री रहे,
और अट्ठाईस अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठावन मंगलवार की सुबह का जन्म है उनका, मेष राशि। और लग, कुंडली की का अध्ययन करते हैं तो डेफिनेटली शुक्र, सूर्य, गुरु, बुध उनके लगन में बैठे हुए हैं।
हम्म हम्म
और दो हज़ार चौदह का इलेक्शन दो लोग जीते, दो हज़ार चौदह में दो कांग्रेस के लोग जीते, एक का नाम राजीव सातव और दूसरे का नाम अशोक चौहान था।
जी हाँ, चौहान, जी हाँ,
समझे आप? अशोक चौहान जो है, अशोक चौहान, अशोक चौहान के चौहान, अशोक चौहान, अशोक चौहान की हम जब कुंडली का अध्ययन करते हैं तो एक बात पक्की है कि उनको बहुत सी समस्याओं से जूझना पड़ा।
चौहान जी,
आदर्श कांड था, फिर उनकी धर्मपत्नी भी एम एल ए बनी, अमिता अशोक चौहान। अब उनकी जब कुंडली का अध्ययन करते हैं तो तीस आठ दो हज़ार सत्रह में उनकी राहु की महादशा खत्म हो चुकी है। ये भी भारतीय जनता पार्टी के लोग भी सुन लें और उनके विरोधी भी सुन लें। और आज आपके चैनल के माध्यम से एक राजमंत्र की सबसे बड़ी भविष्यवाणी सच्ची हुई है, वो है राजू शेट्टी ने कांग्रेस और एन सी पी के साथ में हाथ मिलाया।
हाथ मिलाया जी।
आप ही के शो के माध्यम से आपने मुझे पूछा था और मैंने बोला था कि अन्य दल जो है वो कांग्रेस को का समर्थन करेंगे, चाहे वो विनायक मेटे हैं, राजू शेट्टी है या जानकर है, कहीं ना कहीं एक आध को छोड़ के बाकी लोग जो हैं। तो यहां पर जब हम अशोक की कुंडली का अध्ययन करते हैं तो गुरु की महादशा शुरू हो चुकी है। गुरु जो है अपने आप में एक ब्लेसिंग्स माना जाता है, धर्म, संस्कार और अच्छे पद के लिए वो आशीर्वाद देता है। और अशोक की कुंडली का जब हम अध्ययन करते हैं तो तीस आठ दो हज़ार सत्रह में अशोक चौहान की कुंडली में गुरु की महादशा लगने से डेफिनेटली उनकी कुंडली में एक महाराज योग का आरंभ हो चुका है।
हम्म
लग्नाधिपति शनि, लग्नाधिपति शुक्र लगन में बैठा हुआ, गुरु के गुरु लग, लगन में बैठा हुआ, डेफिनेटली इस वक्त गुरु जो है वृश्चिक राशि में आने के बाद में लाभ योग, मतलब धन लाभ, धन के योग में आने के बाद अशोक जो है भारत का कांग्रेस, एन सी पी और अन्य पार्टियों के साथ जहां पर B J P बयालीस सीट चौवालीस सीट क्या कुछ जीत के गई थी।
जी जी।
यहां पर कांग्रेस की दो सीटें लोकसभा में आई थी, अगर आपको याद हो तो। यहां पर अशोक चौहान जो हैं बीस और बाईस का आंकड़ा भी पार करते हुए दिखाई देते हैं। इस बात को ध्यान से सुनिए आप, कांग्रेस कहीं ना कहीं अपने विरोधी भारतीय जनता पार्टी के सामने नेक टू नेक में बहुत अच्छी सीटें ले जाकर अशोक चौहान जो हैं वो आप कांग्रेस के अध्यक्ष राहुल गांधी को अपनी पीठ थपथपाने से के लिए मजबूर करते हुए दिखाई देते।